हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं vishvaa। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि microsoftword में जब हम अंडरलाइन ऑप्शन का इस्तेमाल करते हैं तो उसमें वर्ड ओनली ऑप्शन का इस्तेमाल कैसे करते हैं, ठीक है, और ये क्या चीज़ होती है। microsoftword पर बेसिक से लेकर एडवांस तक के वीडियोस देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में playlist का लिंक दिया है, वहां से जाकर के आप वो वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि अंडरलाइन ऑप्शन इस्तेमाल करते समय वर्ड ओनली ऑप्शन होता क्या चीज़ है। देखिए, जब हम अंडरलाइन इस्तेमाल करते हैं, मान लीजिए कि मैं इन सारे टेक्स्ट पे अंडरलाइन इस्तेमाल करूं तो आप देखेंगे कि इसके नीचे जो अंडरलाइन आ गई, लेकिन उसने क्या किया, स्पेस भी कवर कर लिया। ये देखिए, वीडियो और प्रोवाइड्स के बीच में जो स्पेस है ये भी इसने कवर कर लिया। लेकिन जब मैं वर्ड ओनली ऑप्शन का इस्तेमाल करूंगा तो वो सिर्फ वीडियो के नीचे अंडरलाइन, अ, लेकर के आएगा और प्रोवाइड्स के नीचे अंडरलाइन लेकर के आएगा। यानी कि जो टेक्स्ट आप सेलेक्ट करेंगे, मान लीजिए कि मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरे टेक्स्ट सेलेक्ट कर लूँ, तो जहां जहां भी सिर्फ, अ, वर्ड होगा, ठीक है, बस उसके नीचे वो अंडरलाइन आएगी, बाकी स्पेस को वो कवर नहीं करेगा। यानी कि ये जो स्पेस है बीच में, प्रोवाइड्स और ए के बीच में या ए और पावरफुल के बीच में जो स्पेस है उसको कवर नहीं करेगा। अभी जब यूज करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। तो फिलहाल यहाँ से अंडरलाइन हटा देते हैं। तो सबसे पहले आपको वो इस हिस्सा सेलेक्ट करना है जिसके नीचे आप अंडरलाइन लेकर के आना चाहते हैं, यानी कि वर्ड ओनली वाली अंडरलाइन जो है वो लेके आना चाहते हैं। तो मान लीजिए मैंने यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद हमको जाना है होम टैब में, ये रहा होम टैब, इस पर क्लिक कर दीजिए। तो नीचे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, हमको जाना है अंडरलाइन वाले ऑप्शन पे, लेकिन हमको ड्रॉप डाउन पे क्लिक करना है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। हमको अंडरलाइन यानी यू के नीचे जो लाइन बनी इस पे क्लिक नहीं करना है, ड्रॉप डाउन पे क्लिक करना है। तो जब आप ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे तो नीचे देखिए आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। हमको जाना है मोर अंडरलाइन पे, ठीक है, इस पे क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर देखिए, अ, फॉन्ट का एक बॉक्स ओपन हो गया, ठीक है, ये देखिए फॉन्ट का एक बॉक्स ओपन हो गया। अब यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, अंडरलाइन स्टाइल, ये है अंडरलाइन स्टाइल, इस पे क्लिक कर दीजिए। और यहाँ से ये वाला ऑप्शन जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे वर्ड ओनली, तो आप देखेंगे कि सिर्फ नीचे यहाँ पे सैंपल दिखा रहा है, मतलब कि उसके नी-, अ, मतलब वर्ड के नीचे सिर्फ लाइन आ रही है, ठीक है, जैसा नाम से ही जाहिर है वर्ड ओनली। अब जैसे ही हमने यहाँ ओके पे क्लिक किया तो आप देखिए जितने भी वर्ड्स थे सिर्फ उनके नीचे लाइन आई और जो स्पेस था वहां पर लाइन नहीं है, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं word only option, अ, अंडरलाइन सेक्शन के अंदर, ठीक है।